नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. दिनांक 27 तारीख का पूरे दिन का हाल आप सबके लिए, ग्रहों की स्थिति क्या रहेगी, कैसे ग्रह आपके लिए मजबूती प्रदान करेंगे, कैसे आपके लिए शुभता प्रदान करेंगे, यह जानकारी लेकर के उपस्थित हुआ हूं। बात कर लेते हैं आगामी 11 से 17 सितंबर तक गया जी में पिंडदान के लिए। एक सज्जन लिखते हैं हमारे वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कि ऑनलाइन पिंडदान की व्यवस्था करके आप गुमराह कर रहे हैं। हमने उनसे पूछा कैसे, नहीं बता पाए। हम सिद्ध करेंगे अपने अगले कार्यक्रम में कि कैसे ऑनलाइन पिंडदान मान्य होगा। तर्क है मेरे पास, आपको क्या लगता है हम ऐसे ही कर रहे हैं? नहीं, सच्चाई के साथ कोई किसी भी तरह का क्वेश्चन कर सकता है। पहले आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा की। भाद्रपद माह शुक्ल पक्ष नवमी तिथि सुबह नौ बजकर चौबीस मिनट तक, इसके बाद दशमी तिथि का उदय। चंद्रमा बारह छत्तीस तक वृश्चिक में रहेगा, इसके बाद धनु राशि में प्रवेश दोपहर तक। ज्येष्ठा नक्षत्र बारह छत्तीस तक, इसके बाद मूल नक्षत्र का शुभारंभ। तदनुसार दिनांक 27 अगस्त दिन गुरुवार, गुरुवार को राहु काल का समय दोपहर डेढ़ बजे से तीन बजे तक। यह समय शुभ कामों के लिए वर्जित होता है। गुलिक काल का समय सुबह नौ से दस बजकर तीस मिनट तक कहता है हर काम बन सकता है, ट्राई करिए। मेष से लेकर मीन तक आज का पूरा दिन आपका कैसा बीतेगा, शिक्षा से लेकर सब कुछ आइए जानते हैं। मेष वालों के लिए परिस्थितियां पक्ष में आनी शुरू होंगी। पढ़ाई अच्छी कर ले जाएंगे, नई जगह एडमिशन आदि के लिए जो प्रयास किया होगा वो सफल होगा। व्यापार बहुत अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। कुछ विशेष धन की प्राप्ति की संभावना है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल होने जा रहा है, वाहन सुख मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में कुछ तनाव गंभीर हो सकता है।
गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए एक मजबूत स्थिति ले आएगा। दाम्पत्य जीवन बहुत विलक्षण है। आज शादी की स्थिति सुदृढ़ होगी। लव लाइफ में कुछ वैमनस्य आ सकता है। किसी मैटर पर एक दूसरे के विचार प्रतिकूलता की हद क्रॉस करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में सांसों की समस्या, आंखों की दिक्कत, माइग्रेन से परेशान हो सकते हैं। उपाय क्या करना चाहिए आज मेष राशि वालों को? एक चुटकी चीनी और आटा किसी पौधे के नीचे अपने दाहिने हाथ से अर्पित करिएगा। क्या नहीं करना है? आज किसी को उधार नहीं देना है। हरा रंग शुभ है, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृषभ राशि, 27 अगस्त दिन गुरुवार। पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी, शिक्षा में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। व्यापार ऊंचाई छुएगा, बिजनेस में कुछ बड़ी उपलब्धि मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर में मुश्किलें आ सकती हैं, नौकरी पर आंच आ सकती है, कोई षड्यंत्र के शिकार हो सकते हैं। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत पक्ष में है, सरकारी क्षेत्र में किसी तरह का दुराव नहीं आएगा। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए कुछ विशेष लाभ के अवसर बनेंगे। दाम्पत्य जीवन अचानक परेशानी में आएगा, किसी पुरानी बात को लेकर विवाद पैदा हो सकता है। ससुराल से मुश्किलें बढ़ेंगी। आज का दिन लव लाइफ के लिए नए प्रपोजल की तरफ इशारा करता है। शादी की बात चर्चा कर सकते हैं आज। मित्रों का सानिध्य रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज छाती में दर्द, बदहजमी, गैस की शिकायत हो सकती है। वृषभ राशि के लिए उपाय क्या करना चाहिए? आज किसी छोटे बच्चे को कच्चा दूध उपहार स्वरूप दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरे के काम में हस्तक्षेप नहीं करना है। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत साठ। 27 अगस्त गुरुवार, मिथुन राशि। पढ़ाई में मन कम लगेगा, कुछ आपसी तालमेल, पारिवारिक दिक्कत कुछ बढ़ सकती है। व्यापार बहुत अच्छा चलेगा, बिजनेस में कहीं कोई दुराव नहीं आएगी, किसी तरह की परेशानी नहीं है। प्राइवेट सेक्टर के लिए आज कुछ प्रतिकूलता रहेगी, प्राइवेट सेक्टर में तनाव बढ़ सकता है। प्राइवेट सेक्टर वालों को बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र में अकस्मात कुछ परेशानी अपने आप पैदा होगी। दाम्पत्य जीवन की स्थिति अच्छी रहेगी। आज संतान का सुख मिल सकता है। लव लाइफ के लिए समय अनुकूल रहेगा, परेशानियों का अंत होगा। हाँ, थोड़ी बहुत समस्या हड्डी से संबंधित रहेगी। उपाय क्या करना है मिथुन वालों को? छोटे बच्चों को कुछ उपहार दे दीजिएगा, टॉफी, चॉकलेट, खिलौने, जो चाहें आप। आज मिथुन वालों को क्या नहीं करना है? ब्लैक कलर नहीं पहनना है। लाल रंग की शुभता है, तिरपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है।
कर्क राशि, समय बहुत अनुकूल रहेगा, किसी तरह की परेशानी आपको नहीं होने वाली है। मानसिक मजबूती मिलेगी, स्वयं को थोड़ा सा साधना पड़ेगा। अकस्मात किसी तरह के तनाव की स्थिति आ सकती है। कोई समस्या अचानक गंभीर रूप ले सकती है। सोच समझ करके बड़े फैसले लीजिएगा। कर्क राशि, आपके पास एक अलग तरह का अवसर होगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट, बैक की प्रॉब्लम, खांसी जुकाम की शिकायत हो सकती है। आज उपाय क्या करना चाहिए? किसी जरूरतमंद को दवा का दान करना आज शुभ होगा। कर्क राशि, क्या नहीं करना है? आज उधार देने से बचना होगा। नीला रंग शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। सिंह राशि, दिनांक 27 अगस्त, दिन गुरुवार। पढ़ाई लिखाई बहुत अच्छी चलेगी, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। शिक्षा क्षेत्र में कुछ आपका प्रभाव अगले पर बढ़ने जा रहा है। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में रुकावट दूर होगी, व्यापारिक नुकसान से बाहर आएंगे। प्राइवेट सेक्टर में थोड़ी सी अनुकूलता रहेगी, थोड़ी प्रतिकूलता हो सकती है। प्राइवेट सेक्टर वालों को बहुत सोच समझ करके फैसला लेना होगा। सरकारी क्षेत्र में अकस्मात किसी न किसी तरह का दुराव आ सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर वाले को बहुत सोच समझ कर फैसला लेना है। दाम्पत्य जीवन में अचानक से कुछ बड़े परेशानी में आ सकते हैं, थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता है। आज का दिन लव लाइफ वालों के लिए नई जिंदगी लेकर आएगा। पुरानी समस्याओं से बाहर आ सकते हैं। आज जरूर मीटिंग करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज खांसी की दिक्कत महसूस होगी। दोपहर के बाद कुछ डाइजेशन प्रॉब्लम भी आपको परेशान कर देगा। सिंह राशि 27 अगस्त, उपाय क्या करना चाहिए? आज बड़ों के चरणों में सर झुकाकर उनका आशीर्वाद लें। क्या नहीं करना है? क्रोध में निर्णय नहीं लेना है। गुलाबी रंग शुभ, उनहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ। कन्या राशि, दिनांक 27 अगस्त, दिन गुरुवार। पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे। शिक्षा में आज मजबूती आएगी, परेशानियों का अंत होगा, कुछ विशेष लाभ के अवसर बनेंगे। व्यापार प्रभावित होगा, बिजनेस में दिक्कत आ सकती है, अचानक तनाव बढ़ सकता है। व्यापार को लेकर के सावधान रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर के लिए आज नई नौकरी की अप्लाई कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में कोई दिक्कत नहीं है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए एक नया अवसर पैदा करेगा। सरकारी क्षेत्र में आपको कुछ बड़ी परेशानी हो सकती है। दाम्पत्य जीवन आपके लिए कुछ तनाव ला सकता है। आज पति पत्नी के बीच किसी अन्य की बहस हो सकती है।
आज का दिन लव लाइफ के लिए एक नया एग्जाम देगा, परीक्षा लेगा, जिसमें पास होना बहुत मुश्किल है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन ब्लड प्रेशर की दिक्कत और शुगर परेशान कर सकता है। प्रयोग के तौर पर हरी सब्जी का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना, आज वाहन किसी को मत दीजिएगा। बैंगनी रंग शुभ है, बासठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, आपके साथ एक बैलेंस व्यवहार चलेगा। शिक्षा अच्छी करेंगे, शिक्षा में कोई दोष नहीं आएगा। शिक्षा का क्षेत्र आपके लिए बहुत मजबूत होगा। व्यापारिक दृष्टिकोण से आप पर कुछ कुठाराघात हो सकता है। व्यापार को लेकर के आपको कुछ तनाव अलग से लेना पड़ सकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल रहेगा। प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। सरकारी क्षेत्र में कुछ मुश्किलें दिखाई दे रही हैं। सरकारी क्षेत्र की स्थिति बहुत मजबूत रहेगी। दाम्पत्य जीवन आपके लिए थोड़ा सा टफ, लेकिन हर लिहाज से शुभ रहेगा। दाम्पत्य जीवन में हर प्रकार की शुभता अपने आप बनी रहेगी। लव लाइफ, उसमें एक अलग तरह की ऊंचाई छूने जा रहे हैं आप। लव लाइफ को लेकर के आपको बहुत स्ट्रांग रहना है। स्वास्थ्य के मामले में कुछ परेशानी, कुछ मानसिक तनाव बढ़ सकता है। स्वास्थ्य में सांस लेने में दिक्कत और पेट की दिक्कत भी दोपहर बाद संभव है। तुला राशि के लिए उपाय क्या करना चाहिए? आज किसी सुहागन महिला को अलता का दान करना शुभ होगा। रंग जो पैर में लगाते हैं। क्या नहीं करना है? सामने वाले को कम नहीं आंकना है। लाल रंग शुभ है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, 27 अगस्त, मानसिक शांति मिलेगी, तनाव खत्म होगा, बड़ों का आदर करेंगे, पढ़ाई अच्छी चलेगी, व्यापार अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं है, व्यापार में बड़ा फैसला कामगर होगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए थोड़ा सा प्रतिकूल समय चल रहा है। प्राइवेट सेक्टर वाले को बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए एक अलग तरह की पहचान पैदा करेगा। गवर्नमेंट सेक्टर के बहुत अच्छे संकेत दिखाई देते हैं। नौकरी में प्रमोशन हो सकता है। दाम्पत्य जीवन आपके लिए आज अद्भुत मिसाल बनेगा। दाम्पत्य जीवन में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। एक दूसरे के प्रति विश्वास पैदा होगा। लव लाइफ में थोड़ी सी उलझनें बढ़ सकती हैं, मानसिक अशांति के शिकार हो सकते हैं। हो सकता है किसी तरह के विवाद को भी आप जन्म होता हुआ पाएं। आज स्वास्थ्य के मामले में आंखों की तकलीफ, बैक की प्रॉब्लम और चलने में समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? आज माँ दुर्गा के समक्ष एक लौंग रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है? सलाह नहीं देना है। स्लेटी रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनु राशि, मानसिक परेशानी के कारण, पारिवारिक दिक्कतों के कारण शिक्षा में आज कम मन लगेगा। कोई रिजल्ट भी निगेटिव हो सकता है। व्यापार के लिए 27 अगस्त बेहतरीन है। बड़े फैसले कारगर होंगे। आपके पक्ष में धन लाभ दिखाई देता है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ मुश्किलात आ सकती हैं। किसी विशेष विषय पर बॉस के साथ बहस हो सकती है। सरकारी क्षेत्र अद्भुत रहेगा आज। परेशानियों का अंत होगा। आज बेहतर परफॉर्म करेंगे धनु वाले। गवर्नमेंट सेक्टर में पीठ थपथपाई जाएगी। दाम्पत्य जीवन टफ रहेगा। संतान को लेकर चिंता होगी। संतान के शिक्षा को लेकर के चिंता हो सकती है। लव लाइफ बहुत अच्छा है, किसी तरह का दिक्कत नहीं है। बैलेंस बना रहेगा। शादी की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य का मसला हार्ट पर आकर थमता है। कुछ सांसों की दिक्कत और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? भगवान शिव का ध्यान करिएगा। ओम नमः शिवाय। क्या नहीं करना है आज? दूसरे से किसी बात पे उलझना नहीं है। सफेद रंग शुभ है, छियासठ प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, सब बहुत सकारात्मक चलेगा। परेशानियों का अंत होगा। पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापार में कुछ दिक्कत हो सकती है। बिजनेस आज थोड़ा सा टफ चल रहा है। प्राइवेट सेक्टर अनुकूल है, तनाव खत्म होगा। एक अलग तरह की ऊंचाई छुएंगे। सरकारी क्षेत्र में उलझन बढ़ रही है। गवर्नमेंट सेक्टर में प्रॉब्लम हो सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के उलझने अचानक और रूप ले सकती हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, परेशानियों का अंत रहेगा। आज नई ऊंचाई छुएंगे। कहीं मकान आदि में निवेश कर सकते हैं। लव लाइफ की स्थिति सुलझ सकती है। आज मित्रों का हस्तक्षेप सकारात्मक रहेगा। घूमने टहलने का कार्यक्रम बनाएंगे आज। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो बदहजमी, गैस, बैक की प्रॉब्लम, पेट में दर्द, महिलाओं को कुछ गायनी प्रॉब्लम आज बढ़ सकता है। मकर राशि उपाय क्या करना है? आज ब्लैक कलर धारण कर सकते हैं। क्या नहीं करना है? लाल रंग परहेज करिएगा। इकतालीस प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, पढ़ाई के लिए बड़ा अवसर आज आपको मिलेगा। शिक्षा में धन की चिंता खत्म होगी। कोई सगा रिश्तेदार मदद करेगा। व्यापार बेहतरीन है। लाभ के अंश बढ़ेंगे। अकस्मात शेयर आदि से फायदा हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर बहुत अनुकूल है। यहाँ पर प्रमोशन आपका इंतजार करेगा, लेकिन सरकारी क्षेत्र में जांच में उलझाए जा सकते हैं। कोई लांछन आज आपके ऊपर लग सकता है। आज दाम्पत्य जीवन अच्छा है, रिश्ता भी अच्छा रहेगा। संतान के सुख की प्राप्ति होगी। लव लाइफ टफ सिचुएशन पर आ सकता है। किसी पुरानी बात पर बहस हो सकती है। आज का दिन स्वास्थ्य के मामले में पेट, छाती में दर्द, माइग्रेन की दिक्कत दिखाता है। प्रयोग के तौर पर आज ओम नमो भगवते वासुदेवाय का सात बार जाप करिएगा। क्या नहीं करना है आज, खुद को कम नहीं आंकना है। बादामी रंग शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य है। मीन राशि, शिक्षा के लिए बड़े अवसर आज प्राप्त हो सकते हैं। कोई सरकारी मशीनरी में फंसा काम बन जाएगा। पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापार बेहतर है, बिजनेस में निवेशक मिलेंगे। बड़ा वेंचर शुरू कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में प्रतिकूलता रहेगी। पास पासा उल्टा पड़ेगा। मकान में निवेश फंसा देगा। सरकारी क्षेत्र अच्छा रहेगा आज, मन प्रसन्न रहेगा, काम में मन लगेगा, बॉस प्रसन्न रहेंगे। दाम्पत्य जीवन में कुछ परेशानियां आपके अपने पैदा कर रहे हैं। बच्चों को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। लव लाइफ में कुछ विशेष स्थिति आपके पक्ष में जाएगी। शादी की चर्चा आज कर सकते हैं। कोई नया प्रपोजल मिल सकता है। मीन राशि, उपाय क्या करना है? ओम नमः शिवाय, इस मंत्र का जितना हो सके जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? किसी से झूठ नहीं बोलना है। पीला रंग शुभ है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मेष से लेकर मीन तक कैसा रहेगा आपका दिन अगर आपके पास भाग्याक्षर पहुंच जाए? आइए जानते हैं आज का भाग्याक्षर, लेकिन जानकारी दे दें आगामी 11 से 17 सितंबर आप गया जी में पिंडदान के लिए संपर्क कर सकते हैं, जिसमें आपको कतई शरीर के साथ आने की आवश्यकता नहीं है। घर बैठे कैसे पिंडदान का पूरा लाभ लें, इसके लिए आपको हमारे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करना होगा। आइए जानते हैं अब आज का भाग्याक्षर। मेष, घाक्षर वृष, खा मिथुन, गाक्षर कर्क, ता सिंह, दाक्षर कन्या, धा तुला, लाक्षर वृश्चिक छोटा ऊ, धनु, पाक्षर मकर चा, कुंभ, झाक्षर मीन ज। बस सादे कागज पर लाल रंग के इंक से लिख के अपने पास रख लीजिएगा। सकारात्मक सोच लेकर के रहिए, सब हो जाएगा। तीन चुटकी आटा और काले तिल आज कहीं रख देंगे, यही आज का विशेष सक्सेस की है।
तीन चुटकी आटा और तीन चुटकी काले तिल किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। बहुत बहुत आभार आप लोगों का। 9 सितंबर तक आप हमसे लगातार गाजियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं। 9 सितंबर तक हम गाजियाबाद में रहेंगे और 11 सितंबर से आप हमसे पिंडदान के लिए गया जी में जब हमारा डेरा नंबर रहेगा संपर्क कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, नमस्कार, have a nice day, Shri Radhe.